मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ alps industries के बारे में। तो डेफिनेटली ये स्टॉक इसी टाइम पे एक सौ तीस रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा था, आज ये दो रुपये अस्सी पैसे के ऊपर ट्रेड कर रहा है। लेकिन यहाँ पर आज वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अब स्टॉक जो है वो 52 वीक हाई के लेवल को क्रॉस कर चुका है, यानी कि पिछले कुछ तकरीबन तीन चार सालों से स्टॉक ने जो ट्रेड में हाईएस्ट बनाया था वो बनाया था दो रुपये सत्तर पैसे का, बट अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है दो रुपये अस्सी पैसे के ऊपर, यानी कि यहाँ से तेज़ी और ज़्यादा बढ़ सकती है। पिछले अगर पाँच दिनों की बात की जाए तो दस परसेंट की तेज़ी है, पिछले एक मंथ में तैंतालीस परसेंट के रिटर्न है, छः मंथ में चौबीस से पच्चीस परसेंट के रिटर्न, एक साल में तिरानवे परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। पिछले पाँच सालों में स्टॉक ने जो हाई बनाया था तकरीबन तकरीबन 2022 के और 23 के मिड में बनाया था, वो था पाँच रुपये पचवंजा पैसे का, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर मैं नंबर्स भी लेके आऊँ तो जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फाइव रुपये फिफ्टी फाइव पैसे के ऊपर बनाया। देन यहाँ पर अगर मैं चार्ट देखूँ तो आप देख सकते हैं कि एक सौ तीस रुपये के ऊपर स्टॉक जो है वो ट्रेड कर रहा था। वॉल्यूम बढ़ने के पीछे दो तीन रीज़न है। सबसे बड़ा रीज़न ये है कि लो क्वार्टर के रिजल्ट आने वाले हैं और लास्ट क्वार्टर में कंपनी की रेवेन्यू कम हुआ था, but operating income thirty four percent increase हुई थी। अब फंडामेंटल की भी बात कर लेते हैं तो देखिए ग्यारह करोड़ की मार्केट कैप है, बहुत ही ज़्यादा छोटी कंपनी है, तो ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन इनके बारे में अवेलेबल है नहीं। रिटर्न ऑन एसेट्स भी minus two hundred twenty eight percent है। क्वार्टर सेल्स की बात की जाए तो वो हंड्रेड परसेंट डाउन हुई है। प्रमोटर होल्डिंग ट्वेंटी टू है, जिसमें से forty six percent shares already इनके प्लेज हैं। सेल्स कंपनी की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नाइन्टी फाइव परसेंट डाउन हुई है और प्रॉफिट फिफ्टीन परसेंट इंक्रीज हुआ है। एक अच्छी चीज़ ये है कि फ्री कैश फ्लो के नाम पे चालीस करोड़ के राउंड कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो आया हुआ है। तो अगर कंपनी ने प्रॉफिट किया है तो उसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ कागज़ों में है, रियलिटी में भी कंपनी के पास पैसा आया। रिजर्व में माइनस आठ सौ चालीस करोड़ हैं और कर्जा आठ सौ करोड़ का है, तो ये एक बड़ा नुकसान कंपनी को दे सकता है। ना ही एफ आईज और ना ही डी आईज ने पैसा लगाया हुआ है। तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो स्टॉक में नो डाउट वॉल्यूम बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, जो ये इंडिकेट कर रहा है कि शायद यहाँ से वापस आपको तेज़ी दिखाई दे और लोग हल्का फुल्का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी करनी पसंद कर रहे हैं। बट पर्सनली मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर बड़ा पैसा लगाना चाहिए। और अगर मैं प्रॉफिट नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो कंपनी लगातार लॉस में चली हुई है और कंपनी एक बार भी पिछले तकरीबन तकरीबन तीन बारह से पंद्रह सालों में प्रॉफिट में नहीं आई, सिवाय एक एक्सेप्शनल केसेस में, और वो था दो हज़ार सोलह। दो हज़ार सोलह में कंपनी ने प्रॉफिट किया था, उसके अलावा कंपनी ने प्रॉफिट नहीं किया। अगर मैं इन्वेस्टर्स की बात करूं तो इन्वेस्टर ने अपनी होल्डिंग कम की है। जून 2021 में 27 परसेंट की होल्डिंग थी, जो कि दिसंबर 2023 में 22 परसेंट की रह गई। इसके अलावा zero point zero one percent की होल्डिंग किसी टाइम पे एफ I ने भी की थी। डी आई ने यहाँ पर पैसा एक पैसा भी नहीं लगाया हुआ और पब्लिक के पास seventy seven point eighty percent की होल्डिंग है। तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना मेरे हिसाब से सही नहीं रहेगा। अगर सर्किट देखिए काफ़ी सारे लोग एक्साइटेड होकर इन्वेस्टमेंट करेंगे, बट ये एक गलत डिसीज़न हो सकता है। इनके रिजल्ट अगर आप चाहते हैं कि आपको सबसे पहले देखने के लिए मिले तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए और इस शेयर को लेकर अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजिए।